हेलो बच्चों, क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप अच्छे भी होंगे, स्वस्थ और मस्त भी होंगे। कक्षा गणित में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, हम लोग सम्मिश्र संख्याएं और द्विघात समीकरण का चैप्टर जो पढ़ रहे थे चार, उस चौथे चैप्टर से हमने Vividh Prashnawali से कुल नौ प्रश्न इससे पहले वाले लेक्चर में कंप्लीट किए थे। आज उसी के आगे सीधा सीधा स्टार्ट करना है, ठीक है बच्चों। तो जल्दी से इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो और सभी लोग, ठीक है, मिलजुल के पढ़ोगे, धूम धड़ाका मचाओगे बच्चों। एक एक करके सारे प्रश्नों को कंप्लीट करना है। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर दसवां। ये दसवां प्रश्न है, x प्लस आयोटा वाई का होल ऑफ क्यूब बराबर में दिया गया है x plus iota v u plus iota v। तो दर्शाइए कि u upon x plus v upon y equal to four into x square minus y square होता है। ये प्रूव करके दिखाना है। बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है बच्चों। समझते हैं यहां पर ये लिखा है, इसको इस तरीके से सॉल्व करो। दिया गया है x प्लस आयोटा वाई और इसका होल क्यूब और बराबर में दिया गया है u प्लस आयोटा v। बच्चों ये पता है ना, क्यूब लिखा है, दो सम्मिश्र संख्याएं इधर और एक सम्मिश्र संख्या इधर, मतलब सम्मिश्र संख्याएं दोनों बराबर बराबर तभी कही जाती हैं जब उसके रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट आपस में बराबर होते हैं। तो पहले इसका क्यूब लिखा है, क्यूब, क्यूब को पहले तोड़ो और इसके बाद में हमें रियल पार्ट की रियल से तुलना करनी है और इमेजिनरी की इमेजिनरी से तुलना करनी है। क्या करना है, इसका क्यूब कैसे तोड़ते हैं पता है ना, ए प्लस बी का होल क्यूब बराबर होता है a cube plus b cube plus three a b bracket में ए प्लस बी, होता है कि नहीं। बस वही यहां पर करना है। पहले लिखना है देखो x का क्यूब, फिर लिखना है प्लस आयोटा वाई का क्यूब, प्लस लिखना है three into x into iota y, bracket में लिखना है x प्लस आयोटा वाई, ठीक है कि नहीं। A cube plus b cube plus three a b a plus b और बराबर में यहां लिखना है u प्लस आयोटा बी लिखना है। क्लियर है बच्चों। आगे थोड़ा सा और आगे बढ़ाओ तो देखो x का क्यूब ठीक है, प्लस आयोटा का क्यूब हो जाएगा, y का क्यूब और प्लस में यहां इसका अंदर गुणा कर दो, थ्री एक्स आयोटा वाई का x के साथ गुणा करोगे तो x का स्क्वायर हो जाएगा three x square iota y हो जाएगा, प्लस <clears throat> इसी प्रकार यहां पर i और i अर्थात आयोटा आयोटा का गुणा आयोटा स्क्वायर और बाई और बाई का गुणा बाई स्क्वायर हो जाएगा, तो कह सकते हैं three x iota square into में बाई स्क्वायर, ठीक है। बराबर में इधर u प्लस आयोटा बी, ये भी ठीक है। आगे और थोड़ा देखो, देखो x का क्यूब तो बिल्कुल ठीक है, आयोटा क्यूब का मान माइनस आयोटा होता है, आपको पता है आयोटा क्यूब बराबर क्या होता है, यहां लिख देते हैं। आयोटा क्यूब का मान जो होता है वो माइनस आयोटा होता है और आयोटा स्क्वायर का मान माइनस एक होता है। ये भी अब बातें आप सीख गए हो, कोई समस्या वाली बात नहीं। आयोटा क्यूब को हम यहां पर लिख देते हैं माइनस में आयोटा इंटू में बाई का क्यूब प्लस यहां पर देखो three x square iota into y, ये आयोटा स्क्वायर है, इसको हम माइनस एक लिखेंगे तो ये माइनस यहां आ जाएगा, माइनस में थ्री एक्स बाई स्क्वायर, ठीक है। और इसके बाद यहां पर लिख दें u plus iota v ज्यों का त्यों। अब बच्चों ये और ये मिला के दोनों कह सकते हैं रियल पार्ट है, जिसमें आयोटा नहीं होता है वो रियल पार्ट होता है, जो आयोटा के साथ होता है वो इमेजिनरी पार्ट कहा जाता है। तो कह सकते हैं x cube minus three x y का स्क्वायर, ये हमारा हो गया रियल पार्ट। और इन दोनों जगह से हम यहां पर आयोटा अगर कॉमन ले लें तो ये थ्री एक्स स्क्वायर इंटू में बाई, <clears throat> यहां से माइनस में बाई का क्यूब, ये बचेगा इमेजिनरी पार्ट हो जाएगा, बराबर में u plus iota v, ठीक है। इसके बाद देखो दोनों पक्षों में अगर तुलना कर दें, ये रियल पार्ट की रियल पार्ट से तुलना कर दें और ये इमेजिनरी की इमेजिनरी पार्ट से तुलना करके हम यहां से दो समीकरण बनाएंगे। देखो यहां पर लिखें वास्तविक तथा काल्पनिक, वास्तविक तथा काल्पनिक भागों की तुलना करने पर, तुलना करने पर देखिए ध्यान से, वास्तविक भाग है हमारा इधर x का क्यूब माइनस तीन एक्स इंटू वाई का स्क्वायर और बराबर में लिख देते हैं u। इधर काल्पनिक भाग है देखो कितना, three x square into y minus y का क्यूब बराबर में लिखना है v, ये हमारा काल्पनिक भाग है, ठीक है। आयोटा का जो गुणांक है v है, इधर आयोटा का गुणांक है three x square y minus y cube, यही लिखा है, ठीक है बच्चों। इन दोनों देखो u और v के ये मान जो निकले हैं, ये u और v के मान हमें कहां LHS में रख देना है, बस हल करोगे RHS हमें मिल जाएगा। देखो यहां पर कर देते हैं, क्या करना है, देखो LHS ले लो आप, LHS लिखा है u अपॉन में x plus में v अपॉन में y, और u का मान हमारे पास देखो ये लिखा हुआ है x का cube minus three x y square, minus three x y का स्क्वायर और अपॉन में नीचे x लिख दो, बिल्कुल ठीक है। इसके बाद आगे देखो प्लस का निशान है, v का मान लिखें, v का मान है थ्री एक्स स्क्वायर बाई, इधर लिखना है थ्री एक्स स्क्वायर बाई और माइनस में बाई का क्यूब लिखो और नीचे बटे में क्या लिखना है, बाई लिखना है, ठीक है। चलिए अब देखो ऊपर से दोनों जगह से x कॉमन दिखाई दे रहा है, x कॉमन ले लिया जाए तो बचेगा x का स्क्वायर माइनस थ्री बाई का स्क्वायर और नीचे जो x लिखा है इसको इससे कैंसिल कर सकते हो, प्लस इसी प्रकार ऊपर से y कॉमन है तो आपको लिखना है three x square minus माइनस में लिखना है बाई का स्क्वायर और नीचे बटे में क्या मिल जाएगा बाई, और ये भी बाई से बाई कैंसिल हो रहा है। अब क्या बचा है थोड़ा ध्यान दें, यहां पर देखो एक्स स्क्वायर है और ये थ्री एक्स स्क्वायर है, दोनों को ऐड करो फोर एक्स स्क्वायर मिल जाएगा। और इसी प्रकार थ्री बाई स्क्वायर माइनस का है, एक बाई स्क्वायर ये भी माइनस का है तो माइनस का फोर बाई स्क्वायर हो जाएगा। दोनों जगह से फोर कॉमन लें तो x square minus y square, और आप ध्यान से देखो यही हमारा आर एच एस है। क्लियर है बच्चों? तो ये सिंपल सा प्रश्न है, बहुत ही मजेदार प्रश्न है, ठीक है। तो ये दसवां प्रश्न आपका कंप्लीट होता है। चलिए जल्दी से नोट करें इसको, आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। देखिए बच्चों, बहुत ही Vividh Prashnavali के सारे प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं, तो उनको आप बहुत अच्छे से कंप्लीट करोगे। तो आइए ग्यारहवां प्रश्न को यहां पर लेते हैं। कहता है यदि अल्फा और बीटा भिन्न भिन्न सम्मिश्र संख्याएं हैं जहां मॉड बीटा का मान एक दिया गया है और कहा है तब beta minus alpha upon one minus alpha bar into beta का जो मॉडुलस है उसका मान क्या होगा, ये आपसे पूछा गया है। देखिए क्या क्या है, ये हमारा प्रश्न ग्यारहवां प्रश्न है। देखिए ध्यान से, ग्यारहवां प्रश्न हमारा है ये, और इस तरीके से ग्यारहवां प्रश्न में दिया गया है कि अल्फा और बीटा दो सम्मिश्र संख्याएं हैं और यहां पर जो बीटा सम्मिश्र संख्या है उसका मॉडुलस का मान एक दिया गया है, ठीक है, मॉड बीटा बराबर दिया गया है एक, और तब आपसे ये कहा गया है कि आपको बताना है बीटा माइनस अल्फा अपॉन में one minus alpha bar into beta और इसका मॉड का मान क्या होगा, ये हमारा प्रश्न है बच्चों। ध्यान से समझो, बीटा बार अल्फा बार जो बार ऊपर लगा होता है वो संयुग्मी संख्या होती है। जैसे कोई अल्फा संख्या हमारी सम्मिश्र संख्या है तो अल्फा का संयुग्मी अल्फा बार से निरूपित किया जाता है, पता है ना। अब देखो बच्चों यहां पर हमें क्या करना है, इसका सॉल्व, इसका मान ज्ञात करना है, बीटा माइनस अल्फा और नीचे बटे में one minus alpha bar into beta, इसका जो मॉडुलस है इसका मान ज्ञात करना है। क्या करेंगे बच्चों, इसका मान ज्ञात करने के लिए ऊपर और नीचे अंश और हर दोनों में हम बीटा बार से गुणा कर दें। ध्यान से देखो, यहां पर लिख दें हम बीटा माइनस अल्फा लिखा है और हमें क्या करना है, बीटा बार से गुणा करना है, ठीक है भाई। यहां भी कर दो तो one minus alpha bar into beta लिखा है, यहां भी हमने बीटा बार से गुणा कर लिया, अंश और हर दोनों में बीटा बार से गुणा कर दिया, किसी को कोई समस्या ही नहीं, जितना ऊपर गुणा किया उतना ही नीचे गुणा कर दिया, कोई समस्या नहीं। चलो और आगे देखो, यहां पर देखो ऊपर बीटा माइनस अल्फा इंटू में बीटा बार ज्यों का त्यों रहने दें, जबकि नीचे वाले का अगर गुणा करें, एक में गुणा करोगे बीटा बार का तो बीटा बार आ जाएगा, माइनस यहां देखो अल्फा बार पहले से है और बीटा में गुणा बीटा बार के साथ लिख दो इस तरीके से। तो अब यहां पर देखो इसको कैसे करोगे, देखो beta minus alpha, beta minus alpha into में ये लिखा है beta bar, beta minus alpha into beta bar, और नीचे देखो बटे में, बटे में ये लिखा है beta bar minus alpha bar, और बच्चों इसको हम एक लिख सकते हैं। अच्छा क्यों, देखो यहां पर समझें, ये बीटा, बीटा बार का क्या मतलब है, कोई सम्मिश्र संख्या और उसकी संयुग्मी सम्मिश्र संख्या। अगर कोई ये x आपकी एक संख्या है, सम्मिश्र संख्या है और उसकी संयुग्मी सम्मिश्र संख्या x बार है, तो इनका दोनों का गुणनफल mod x bar x, mod x होता है। क्या होता है, मॉड x और मॉड x। अगर यहां पर इसी प्रकार देखो ये बीटा है और ये उसकी संयुग्मी सम्मिश्र संख्या है, तो इनका दोनों का गुणनफल क्या लिख सकते हो, बीटा मॉड बीटा लिख सकते हो, और मॉड बीटा बराबर हमें प्रश्न में एक दिया गया है। देखो मॉड बीटा बराबर एक दिया गया है, इसलिए यहां पर बीटा बीटा बार को हम मॉड बीटा लिख सकते हैं और मॉड बीटा बराबर हमें एक दिया गया है, ठीक है। और यहां भी ये देखो हमें मॉडुलस लगा देना है। आगे देखो ध्यान से, यहां पर समझते हैं इस प्रकार कि ये लिखा है बीटा माइनस अल्फा, इस पर अलग से मॉड लगा दो, बीटा बार लिखा है इस पर भी अलग से मॉड लगा दो, और नीचे बटे में यहां पर देखो लिखा है beta bar minus alpha bar और इसका मॉडुलस, ठीक है। थोड़ा ध्यान दें यहां पर beta bar minus alpha bar ये लिखा है और इसका जो मॉड है इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ध्यान से देखो बीटा माइनस अल्फा का मॉड ऐसे भी लिख सकते हैं, टोटल का मॉड, ठीक है। और इसको यहां पर इसको ऐसे किसी भी संयुग्मी, किसी भी संख्या और उसकी संयुग्मी सम्मिश्र संख्या का मापांक तो एक ही होता है, इसका मतलब बीटा माइनस अल्फा का जो संयुग्मी संख्या है उसका सम्मिश्र संख्या बन जाएगी बीटा माइनस अल्फा, क्योंकि बीटा माइनस अल्फा, क्योंकि बीटा माइनस अल्फा ये अगर आपकी कोई सम्मिश्र संख्या है तो उसकी संयुग्मी सम्मिश्र संख्या ये हो जाएगी। तो मॉडुलस तो बराबर होता है, जो सम्मिश्र संख्या का मॉड होता है वही उसकी संयुग्मी सम्मिश्र संख्या का मॉड होता है। तो आप कह सकते हो बीटा माइनस अल्फा का जो बार है इसका मॉडुलस बराबर बीटा माइनस अल्फा का मॉडुलस होगा। तो यहां पर आपको क्या लिखना है, देखो beta minus alpha beta bar का मॉडुलस और इनका मॉडुलस बराबर इसको क्या लिख सकते हैं, बीटा माइनस अल्फा का मॉडुलस लिख सकते हैं। और इसको इससे कैंसिल आउट करोगे तो क्या मिलेगा, मॉड बीटा। और आपको पता है मॉड बीटा का, मॉड बीटा का बार कहें या मॉड बीटा कहें, दोनों एक ही बात है, है ना। किसी भी सम, किसी भी संख्या का मापांक और उसकी संयुग्मी सम्मिश्र संख्या का मापांक एक ही होता है, तो इसलिए मॉड बीटा का मापांक मतलब बीटा का मापांक और बीटा बार का मापांक एक ही बात है, तो इसको क्या लिखना है, एक। देखो यहां पर क्या दिया है, बीटा का जो मॉड है उसका मान एक दिया गया है, ठीक है। तो आंसर में आपको क्या मिलेगा, एक। क्लियर है बच्चों बात? तो ये इस तरीके से ये आपका दसवां, ये ग्यारहवां प्रश्न कंप्लीट होता है। चलिए इसको भी नोट करें। इसके बाद आगे आते हैं हम लोग, एक बहुत सिंपल बढ़िया प्रश्न है। देखो बारहवें प्रश्न पर आते हैं बच्चों, इसको रब कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर बारहवां देखो, देखिए ध्यान से, क्वेश्चन नंबर हमारा है बारहवां। तो ये समीकरण हमें देखो इस तरीके से दिया गया है, समीकरण वन माइनस आयोटा की वन माइनस आयोटा और इसका होल पावर मॉड में लिखा है x और बराबर में दिया गया है दो की पावर x। इसमें क्या कहा गया है कि शून्येतर पूर्णांक मूलों की संख्या बताइए, शून्येतर पूर्णांक मूलों की संख्या बताइए। बच्चों आप यहां पर कह सकते हो कि इसके मूल कितने हैं, मूलों की संख्या आपसे पूछी गई है, बता सकते हो मूल कितने हैं। देखो कभी भी जैसे दोघात समीकरण होता है तो उस पर अधिकतम दो मूल होते हैं, उसको हल करने पर कितने एक्स के मान मिलते हैं, मतलब मूल कितने मिलते हैं, दो। अगर त्रिघाती समीकरण होते हैं तो मूल तीन मिलते हैं, चार घाती समीकरण के चार मूल होते हैं। यहां पर x घातीय समीकरण है, इसका मतलब शून्येतर मूलों की संख्या x होगी, मतलब सीधा हमें x का मान ज्ञात करना है, करेक्ट है। चलो यहां पर समझो, ये लिखा है वन माइनस आयोटा का मॉडुलस की पावर x बराबर टू की पावर x। किसी भी समित संख्या का मॉड बराबर क्या होता है, मापांक बराबर क्या होता है, मापांक बराबर होता है अंडर रूट, जो आपकी वास्तविक संख्या है उसका स्क्वायर करते हैं, जो काल्पनिक संख्या है उसका स्क्वायर करते हैं और उसका वर्गमूल ले लेते हैं। और इसका होल पावर देखो कितना लिखा है x बराबर में यहां पर दो की पावर x। Clear है बच्चों इतनी बात? मॉड का मतलब होता है अंडर रूट रियल पार्ट का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर, करेक्ट है। इमेजिनरी पार्ट का मतलब जो आई का गुणांक होता है, आई का गुणांक है माइनस एक, इसका स्क्वायर। अब देखो यहां पर लिख दो एक का स्क्वायर एक माइनस एक का स्क्वायर एक और होल पावर x बराबर दो की पावर x लिखना है। यहां पर लिख दो दो की पावर, देखो एक और एक दो, दो की पावर अंडर रूट का मतलब एक बटे दो पावर होता है, होल पावर x बराबर दो की पावर x। एक बार इसको ऐसे भी लिख सकते हैं दो की पावर, इस घात का घात में गुणा कर दें तो x बटे दो लिख दो, x बटे दो बराबर दो की पावर x। बच्चों कभी भी आधार समान होते हैं तो घातों की तुलना कर दी जाती है। यहां पर देखो दो का पावर x बटे दो है, यहां दो का पावर x है, इसका मतलब अगर हम घातों की तुलना कर दें, दो के घातों की तुलना कर दें घातों की तुलना करने पर अगर दो के घातों की तुलना कर दें तो ये हो जाएगा x बटे दो बराबर x, और यहां से क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो दो एक्स बराबर में x, और ध्यान से देखो दो एक्स माइनस एक एक्स बराबर क्या हो जाएगा जीरो, मतलब दो एक्स में से एक एक्स घटाओ एक्स और एक्स बराबर जीरो, तो बच्चों यहां पर एक्स बराबर जीरो, इसका मतलब शून्येतर मूलों की संख्या कितनी होगी शून्य, एक्स का मान कितना आया है शून्य, तो यहां पर आपको क्या लिखना है, अतः शून्येतर मूलों की संख्या, शून्येतर मूलों की संख्या बराबर आपको क्या लिखनी है, शून्य लिखनी है, ये हमारा आंसर होगा। ठीक है बच्चों, सिंपल था बिल्कुल, एकदम आराम से करो। चलिए थोड़ा और आगे बढ़ जाएं। इसके बाद आते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर तेरहवें पर, जल्दी से इसको नोट करें। और तेरहवां प्रश्न देखो, आसान तरीके से इसको भी सॉल्व करेंगे। देखिए तेरहवां प्रश्न क्या है, ध्यान से देखो, लिखा है यदि a plus iota b into c plus iota d into E plus iota f into g plus iota h बराबर a plus iota b है, तो हमें इतना ये सिद्ध करके दिखाना है। थोड़ा ध्यान से समझते हैं, देखो क्या क्या दिया गया है। तेरहवां प्रश्न है, यहां पर हमें ऐसा दिया गया है कि यदि a plus iota b c plus iota d into E plus iota f into G plus G plus iota h और ये बराबर में दिया गया है ए प्लस आयोटा बी, तो, तो आपको ये नीचे दिया गया इतना सिद्ध करके दिखाना है। हमें सिद्ध का क्या, क्या करना है, लिख देते हैं एक बार, सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, क्या करना है, ए प्लस बी का स्क्वायर, सी प्लस डी का स्क्वायर, और यहां पर ठीक लिख रहे हैं, एक बार देख लें, ठीक है, और यहां पर लिखना है ई प्लस एफ का स्क्वायर और यहां पर इंटू में जी प्लस एच का स्क्वायर बराबर सिद्ध करना है ए प्लस बी का स्क्वायर। क्या करना है, ए प्लस बी का स्क्वायर, इतना हमें सिद्ध करके देखना है। एक बार चेक कर लेते हैं, ये हमें देखो नहीं, हमें सिद्ध करना है A square plus B square, A square plus B square, इतना हमें सिद्ध करके दिखाना है। ध्यान से देखो कैसे करोगे इसको, इस तरीके से सॉल्व करो, जो हमें दिया गया है उसका दोनों पक्षों में मॉड ले लेते हैं। देखो हमें दिया गया है, यहां लिख देते हैं, दिया है A plus iota B into C plus iota D into E plus iota F into G plus iota H और बराबर में ए प्लस आयोटा बी, ये हमें दिया गया है। हम यहां पर लिखेंगे दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में मापांक लेने पर, मॉड लेने पर, ठीक है बच्चों, दोनों पक्षों में मॉड का निशान लगाओ तो इस तरीके से लिख सकते हो मॉड आप ए प्लस आयोटा बी, ठीक है, और इनटू में c plus iota d, into में E plus iota F, into में जी प्लस आयोटा एच, और ये मॉड में इधर भी देखो इसी प्रकार लिखो ए प्लस आयोटा बी, और इसका भी हम मॉड लगा दें, ठीक है, दोनों पक्षों में मॉड लगा दिया। यहां पर देखो इनटू में लिखा है मॉड है और सब पर अलग-अलग मॉड लगाए जा सकते हैं। इस तरीके से यहां लिख दो कि ए प्लस आयोटा बी का मॉड इनटू में सी प्लस आयोटा डी का मॉड इनटू में ई प्लस आयोटा एफ का मॉड इनटू में यहां पर लिखो इनटू में जी प्लस आयोटा एच का मॉड और बराबर में यहां पर A plus iota B, A plus iota B का मॉड, इस तरीके से देखो, ठीक है। अब यहां पर समझो इसका किसी भी सम्मिश्र संख्या का मॉड क्या होता है, मॉड होता है अंडर रूट रियल का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी का स्क्वायर। इसी प्रकार इसका भी यहां पर मापांक क्या हो जाएगा, सी का square C square plus D square. इधर देखो इसका मापांक क्या हो जाएगा, लिखना है ई का स्क्वायर प्लस एफ का स्क्वायर का अंडर रूट, और इसी प्रकार यहां पर इसका भी मापांक निकालोगे तो अंडर रूट में लिख दो आप जी का स्क्वायर प्लस एच का स्क्वायर। इधर भी इसी प्रकार आप लिख दो अंडर रूट में ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर। करेक्ट है बच्चों, ये हमारा इसका मापांक निकल के आ गया है। अब हम दोनों पक्षों का स्क्वायर कर देते हैं। यहां लिखो दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, अगर दोनों पक्षों का वर्ग कर लिया जाए तो ये वर्गमूल, ये वर्गमूल खत्म, सारे वर्ग, वर्गमूल के निशान खत्म हो जाएंगे। वर्ग करने से वर्गमूल खत्म, मतलब कह सकते हो A square plus B square ये हो जाएगा, इसका वर्ग करोगे C square plus D square हो जाएगा, इसका वर्ग करोगे, इसका वर्ग करोगे तो ई का स्क्वायर प्लस एफ का स्क्वायर हो जाएगा, इसका वर्ग करोगे तो जी का स्क्वायर प्लस एच का स्क्वायर हो जाएगा, बराबर में इसका वर्ग करोगे तो ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर हो जाएगा। मेरे ख्याल से बच्चों हमने जो सिद्ध करने को लिखा है थोड़ा गड़बड़ लिख दिया है। सिद्ध क्या करना है, A square plus B square, ये हमारा सिद्ध करना था, हमने गड़बड़ लिखा है, थोड़ा सही कर लें, सुधार कर लें। ये हमें इतना प्रूव करना है, ठीक है। ये हमारे सब पर अलग-अलग स्क्वायर हैं, है ना, ये हमें प्रूव करके दिखाना है, ठीक है। और यही देखो यहां पर प्रूव हो गया है, अपने आप होगा वो, है ना, जब प्रूव करोगे तो अपने आप वही प्रूफ होगा जो हमसे हमारा सही होगा, है ना। ये हमने प्रूव करना था, क्लियर है। हमने क्या किया, दोनों पक्षों में हमने मॉड लिया है, सीधी सीधी बात है और बाकी कोई खास बात नहीं है। दोनों पक्षों में मॉड किया, मॉड कैसे, क्या मापांक कैसे निकालते हैं, मापांक बराबर अंडर रूट रियल का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी का स्क्वायर, ठीक है, वही किया गया है और फिर दोनों पक्षों का वर्ग कर दिया है, सिद्ध हो गया, करेक्ट। चलिए भाई, अब बच्चों हम लोग अंतिम प्रश्न पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा चौदहवां है, ठीक है, इसको जल्दी से नोट करें। चौदहवां प्रश्न में है, यदि one plus iota upon one minus iota की होल पावर एम बराबर में एक दिया गया है तो एम का न्यूनतम पूर्णांक मान क्या होगा? एम का न्यूनतम पूर्णांक मान आपसे पूछा गया है। देखिएगा ध्यान से, देखो ये हमारा नंबर है चौदहवां प्रश्न का, और ये लिखा है यदि, यदि वन प्लस आयोटा अपॉन में वन माइनस आयोटा और इसकी होल पावर है एम और बराबर में लिखा है एक, तो एम का न्यूनतम मान, एन का न्यूनतम मान पूछा गया है, निम्नतम पूछा गया है, है ना, छोटे से छोटा जो मान होगा वो आपसे पूछा गया है। कैसे करना है देखो ध्यान दें, यहां पर one plus iota upon one minus iota की होल पावर एम बराबर में एक लिखा है, ठीक है। <coughs> एक काम करो, इसको सॉल्व करो, और सॉल्व ऐसे कर सकते हो, देखो one plus iota upon one minus iota, यहां पर वन प्लस आयोटा का ऊपर और वन प्लस आयोटा का नीचे गुणा कर दें, होल पावर एम ज्यों का त्यों है बराबर एक भी ज्यों का त्यों है। हमने वन प्लस आयोटा का आंसर में गुणा कर किया है, ठीक है। अच्छा, ऊपर से ऊपर का गुणा करोगे कितना आएगा, तो आपको कहना है वन प्लस आयोटा का होल स्क्वायर हो जाएगा, नीचे का नीचे गुणा करो कितना हो जाएगा, वन का स्क्वायर माइनस आयोटा का square, A minus B A plus B, ठीक है, ए स्क्वायर एक का स्क्वायर करोगे एक ही आएगा, माइनस आयोटा का स्क्वायर, ठीक है, और इसकी होल पावर अभी एम चल रही है ज्यों का त्यों रखो, ठीक है। अब देखो इसका स्क्वायर तोड़ो, ऊपर से स्क्वायर क्या होता है, ए प्लस बी का स्क्वायर बराबर ए का स्क्वायर मतलब वन का स्क्वायर वन होगा, आयोटा का स्क्वायर करो प्लस में यहाँ टू आयोटा लिखो, नीचे अपॉन में लिखना है वन का स्क्वायर वन होता है, आयोटा स्क्वायर का मान माइनस एक करोगे तो प्लस का एक हो जाएगा, होल पावर एम चल रहा है, बिल्कुल ठीक है, बराबर में एक। अब बच्चों यहाँ आयोटा स्क्वायर का मान फिर से एक लिखा जा सकता है, यहाँ पर लिख देते हैं, देखो आयोटा स्क्वायर का मान एक, तो वन माइनस का वन हो जाएगा, प्लस में टू आयोटा लिखो, नीचे बटे में एक और एक दो लिख दो, बिल्कुल ठीक है, होल पावर एम चल रहा है, बराबर में एक लिखो, तो एक में से एक घटाओगे जीरो, मतलब यहां लिखना है टू आयोटा अपॉन में टू होल पावर एम बराबर में एक लिखो, दो से दो भी कैंसिल कर सकते हो, और आयोटा की पावर एम बराबर में एक। अब ठीक है बच्चों, यहां पर समझो बात, इतनी बात ठीक है।
अच्छा, एक बात समझो कि अगर हम यहाँ पर m का न्यूनतम मान की बात करी जा रही है, हमें पता है आयोटा की पावर, आयोटा स्क्वायर का मान कितना होता है, माइनस एक होता है। आयोटा की पावर चार कर दें तो ये देखो iota square into iota square लिख सकते हैं, और आयोटा स्क्वायर का मान माइनस एक, इसका भी मान माइनस एक, दोनों का गुणनफल प्लस एक हो जाएगा। मतलब कह सकते हैं कि आयोटा की चार घात अगर लिख दी जाए तो इसका मान कितना होता है, एक। आयोटा की और आगे घातें बढ़ा दें, जैसे आयोटा की पावर चार लिखा है, आयोटा की पावर अगर हम आपसे कहें कि आयोटा की पावर छह का मान कितना होगा तो आपको लिखना है आयोटा का क्यूब इंटू आयोटा का क्यूब, और हमें पता है आयोटा क्यूब का मान माइनस आयोटा होता है, आयोटा क्यूब का मान माइनस आयोटा होता है, दोनों का गुणनफल प्लस का प्लस आयोटा स्क्वायर हो जाएगा, आयोटा स्क्वायर का मान माइनस एक, ठीक है, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो आयोटा की छह घात का मान माइनस एक होता है। अगर हम आयोटा की आठ घात का मान निकालें बिल्कुल ठीक इसी प्रकार, तो आयोटा की आठ घात का मान एक होता है। मतलब कह सकते हैं आयोटा की चार घात का मान एक होता है, आयोटा घात चार बराबर एक, आयोटा की घात आठ बराबर एक, आयोटा की घात बारह बराबर एक। लेकिन हमसे तो न्यूनतम पूछा गया है, तो हमें यहां पर क्या करना है, आयोटा की पावर चार लिखना है। एक की जगह क्या लिखना है, आयोटा की पावर चार, और तब यहां से अगर हम तुलना कर दें तो यहां से m का मान कितना आएगा, चार आएगा। मतलब न्यूनतम मान पूछा गया है। अगर हम एक की जगह पर आयोटा की पावर आठ लिख दें तो m का मान आठ हो जाएगा, तो आठ तो न्यूनतम नहीं है, चार न्यूनतम है, चार न्यूनतम है, आठ न्यूनतम नहीं है। तो हमें क्या लिखना है यहां पर, एक की जगह पर आयोटा की पावर चार लिखना है, ठीक है। और m का मान यहां से तुलना करने से m का मान कितना, न्यूनतम मान चार मिलेगा। तो m का आठ भी मान हो सकता है, m का बारह मान भी हो सकता है, लेकिन न्यूनतम पूछा गया इसलिए हमें चार लिखना है, ठीक है। M का न्यूनतम मान कितना होगा, चार। तो बच्चों इस तरीके से आपने देखा कि ये हमारा एक्सरसाइज Vividh Prashnawali जो थी हमारी, इसकी यहां पर आज कंप्लीट होती है, ठीक है बच्चों। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही रखते हैं, इसको आप कंप्लीट कर लो, अगले चैप्टर को अगले दिन स्टार्ट करेंगे, ठीक है बच्चों। तो ये जो आपको यहाँ पर किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं आई होगी, अगर कोई समस्या है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक खुश रहें, मस्त रहें और पढ़ते रहें। Bye bye.